हेलो एवरीवन, ये जो ब्यूटीफुल स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है ये हाथ से बनाया हुआ कला है जो कि वुड को कार्व करके क्रिएट किया जाता है, लकड़ियों को काट के बनाया जाता है। ये स्पेशल टॉय जो है ये कर्नाटका के चन्नापटना जगह पे क्या है बनाया जाता है और ये वहाँ का जीआई टैग है। और रिसेंट में ये न्यूज़ में था because Afghanistan के स्कूलों में इसको अभी इंक्लूड किया गया है as a curriculum activities, as a learning, as a basic thing और एक्टिविटी आप कह सकते हैं। आप पाएंगे क्या कि जो चन्नापटना है, it is a place also, और यहाँ के जो खिलौने हैं वो बहुत फेमस हैं। इस कल्चर को वहाँ पे इंक्लूड किया गया था, मतलब हमारे देश में वुड आर्ट क्राफ्टिंग बहुत समय से चला आ रहा है, मगर इसको और ब्यूटीफाई करने के लिए टीपू सुल्तान ने इनकरेज किया पर्शियन को कि भारत आएँ, सेटल होएं और साथ ही साथ जो भारत के आर्टिस्ट हैं उनको ये आर्ट यानी ये कला सिखाएं। Channapatna Toys के लिए भवास मियाँ को फादर ऑफ Channapatna Toys माना जाता है। एंड आप पाएंगे क्या कि उन्होंने नई टेक्नोलॉजी इंक्लूड करी ताकि जो लोकल आर्टिस्टन हैं, लोकल जो क्राफ्ट इंडस्ट्री से जुड़े हुए लोग हैं, उनको एक नए रोजगार के अवसर मिल पाए। आप पाएंगे क्या कि ये एक जीआई टैग है जो कि एक जियोग्राफिकल इंडिकेशन यानी एक स्पेशल लोकेलिटी को शो करता है और ये स्पेशल बेसिकली दूधी वुड यानी दूधी लकड़ी मिल्क वुड जो ईजिली ब्रेकेबल हो, ईजिली कार्विंग जिस पे किया जा सके उस पर बनाया जाता था। बट एज हमारे पास टेक्नोलॉजी अब बढ़ चुकी है तो हम थोड़े हार्डवुड का भी क्या है यहाँ पे प्रयोग करते हैं। साथ ही साथ चन्नापटना जो क्राफ्ट पार्क है, भारत का पहला क्राफ्ट पार्क है जो कि कर्नाटका के चन्नापटना में लोकेटेड है। सो, ये ऐसे वीडियोस के लिए आप जुड़े रहें ExamCore IAS के साथ। फिर मुलाकात होगी। Take care everyone, will meet soon.